आप देख रहे हैं रास्ट की आवाज हिंदी नी उच्छ जमुली जिला जाजा से बलजीत पास्वान की रिपोर्ट जाजा नगर परिशद के अधिकारी और स्टॉप द्वारा जलावन के रूप में देते हैं कच्चा लकही साथ तारीक की शाम तकरीबन साथ बजे बजे गांधी चौक पर नगर परिशद के छोटे अधिकारी और स्टॉप जाजा के हर चौक पर जलावन की व्यवस्था करते नजर आते हैं इस दिशा में जाजा के फाड़ी चौक पर कुछ मांजी लोगों ने बताया कि 3 किलो से 5 किलो जलावन देकर सारे लोग चले जाते हैं यह लकडी जलने के तुरंक बाद बुझ जाता है क्योंकि यह लकडी बहुत ही कच्चा होता है फाड़ी चौक के मांजी लोग नाराज है कि इस तरह का मत्भेद हम लोगों की साथ क्यों किया जाता है मांजी समाज के सारे लोग चला रहे हैं मगर लकडी नहीं चल रहा है और इंतिजार कर रहे हैं कि आप जलेगा आप जलेगा मगर कब जलेगा जब यह ठंडी से सारे लोग की कुड के चम जाएंगे तब मैं कारपालेक पढ़ितारी से पुछना चाहता हूं जरना चाहते हैं यह जो है पांच किलो लकड़ी देखे जल गया और बहुत 35 किलो पह बता हैँ यह लगडि कितना है पांच किलो होगा. मगर ये जो है कच्छा लगडी कब तक जलेगा? जल्बे नहीं करेगा. इसका गोसी कौन है? नगर परिसद के अधिकारी? ये नगर परिसद के अधिकारी भी बोल रहा है, यानी सही बात है. यह बाबू तुम बताओ यह लगड़ी कितना है पांच किलो और यह कच्छा भी लगड़ी है यह कैसे जलेगा क्या होगा यह जाजा नगर परीशत के भरश अधिकारियों का बेकार बेकार हो चुका है यह लगड़ी नहीं जल रहा है तो क्या करना फेक देना है नगर परिशत के तरफ से जो दिया गया है यह लगड़ी कि कितना है कितना होगा अभी पांच किलो यह लगड़ी कितना होगा जो अभी लगड़ी दिया है अभी नगर परिशत के तरफ से जो अधिकारी देने आया है इस्टाप कितना दिया है पांच किलो मगर हमें तो पताया गया कि पंदरा किलो करके दे रहा है कितना दे रहा यह लगड़ी कितना होगा पांच किलो होगा अच्छा लगड़ी दिया है अब को लगड़ी तीन किलो है तीन किलो या पांच किलो इससे ज्यादा नहीं है मगर नगर परिशत के अधिकारी बोल रहा है कि ये जो है πंदरा किलो कम से कम देने का है अब कर देने का है झाल लेकन दिया तो पांच किलो नहीं किलो पांच किलो अभी कच्छा लगड़ी है वो भी कच्छा लगड़ी देंके चलिया क्या